सुनाओ बंधन बैंक लिमिटेड। अब देखिए 192.94 का प्राइस हमें देखने को मिला है और एक अच्छी खासी उड़ान जो है वो बंधन बैंक भर रहा था। 213, 214 के लेवल हमें देखने को मिले थे, बट अभी 192.94 का लेवल देखने को मिला है। हायर साइड से 20-21 रुपए का डिस्काउंट हमें देखने को मिल रहा है, जबकि एक अच्छी तरीके से मूव दे रहा था बंधन बैंक। क्या प्रॉब्लम है मार्केट के अंदर बंधन बैंक को लेकर, जरा हमें ये समझना पड़ेगा। इसके साथ साथ इन्वेस्ट करना चाहिए बंधन बैंक में या नहीं। तो अभी अगर आप रिटेल निवेशक के एक माइंड सेट को अगर आप देखें बंधन बैंक को रिलेटेड से, तो वो बंधन बैंक का चार्ट ओपन करके बस एक ही चीज़ देखें कि ये ना ये स्टॉक है 780 या 760 के अराउंड ये हाई है और वहां से ये स्टॉक टूटा है और अभी हाल फिलहाल में ये जो लो लगा था 150 के अराउंड का, इर्द गिर्द उधर ही तो स्टॉक मिल रहा है। तो ऐसे में जब ये जर्नी जो है स्टार्ट होगी या बंधन बैंक के अंदर जो है चीज़ें जो है जो ख़राब बताई जा रही हैं वो सही होंगी, तो ये स्टॉक भी वापस से 760 की तरफ जाएगा। इसी वजह से मेरा जो प्राइस है वो लमसम लमसम मुझे एक अच्छा खासा वेल्थ जनरेट करके देगा। तो सिंपल सी बात है, ये रिटेल निवेशक का एक माइंडसेट है। बट अगर आप हकीकत पूछेंगे तो बंधन बैंक के इस प्राइस में बहुत कमियां थीं और वो प्राइस तक पहुंचने के लिए बंधन बैंक को बहुत कुछ करना पड़ेगा। आसानी से 760 का प्राइस आपके सामने मिल जाएगा, ऐसा मुमकिन ही नहीं है। बंधन बैंक का जो ये प्राइस था ना आईपीओ के बाद, ये प्राइस ओवर वैल्यूड था। ओवर वैल्यूड समझिए इस बात को। बंधन बैंक को अगर कोई सही से समझ रहा है, किसी ने मैट्रिक के पूरे यहाँ पर जो है ना चेक करे हैं इसके, तो वो समझ सकता है कि ये 760 का जो प्राइस था ना, ये आपका आईपीओ के बाद ये बहुत ही ओवर वैल्यूड था। That's why correction यहाँ पर हमें देखने को मिला बंधन बैंक के स्टॉक के अंदर। और वहां तक पहुंचने के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा ये आप समझ सकते हैं बाकी बैंक्स की परफॉर्मेंस देखकर। और हाल फिलहाल में जो रिटायरमेंट है चंद्रशेखर घोष जी का, वो यहाँ पर देखने को मिला है, जिसकी वजह से स्टेप डाउन करना पड़ा। अब रिटायरमेंट आ गई तो करना तो पड़ेगा, सिंपल सी बात है। उनकी जगह जो इंटरिम अपॉइंटमेंट किया गया एमडी एंड सीईओ का, उनका नाम है रतन कुमार किस। अब मार्केट इसको लेकर चिंता नहीं है बहुत ज़्यादा कि यहाँ पर जो है ना इंटरिम सीईओ हमें देखने को मिलेंगे, इंटरिम टाइम के लिए, कुछ टाइम के लिए यहाँ पर देखने को मिलेंगे। बट आरबीआई का जो एक डिसीजन था एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का नियुक्त करना, माफ कीजिएगा एडिशनल डायरेक्टर का नियुक्ति, ये थोड़ी सी बंधन बैंक के अंदर कंसर्निंग वाली बात आ गई। ये 25 जून 2024 की खबर है। तो उसके बाद जो है ना चला तो बॉस, लेकिन वो स्टेबिलिटी आ नहीं पाई। तो ये एक बहुत बड़ी दिक्कत की बात है। अब अरुण कुमार सिंह जी को जो नियुक्ति करी गई है एक साल के लिए, बॉस ये चीज़ें ना काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। स्पेशली जो बंधन बैंक का जो सिनेरियो हमें देखने को मिला कि आरबीआई ने अपॉइंट किया, कभी यस बैंक के अंदर भी ये चीज़ें देखने को मिली थी। तो लोग जो है ना वो तुलना करते हैं कि यस बैंक जैसा हाल तो नहीं हो जाए, तो ये ऐसा नहीं है।
ठीक है ना। ऐसा नहीं है हर चीज़ यस बैंक नहीं है, इस बात को भी समझना चाहिए। बट कंसर्न क्या है कि आरबीआई ने एडिशनल डायरेक्टर बंधन बैंक के अंदर नियुक्त किया एक साल के लिए। अब क्या वो खींच कर लेकर आएगा, कितनी बात है आरबीआई को बताएगा आकर कि बैंक के अंदर के क्या चल रहा है। इस बात को लेकर मार्केट कंसर्निंग यहाँ पर हो गया। ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। अब ये प्रॉब्लम है या नहीं है कि मार्केट का सिर्फ थिंकिंग है उसको लेकर, वो थिंकिंग उसकी प्रॉब्लम है या फिर वाकई में कोई प्रॉब्लम है। और वाकई में कोई प्रॉब्लम होगी तो आपको नहीं पता चलेगा, ये एक लंबा वक्त देना पड़ेगा, जब ये चीज़ें निकल के आएंगी तो तब यहाँ पर जो है समझ में आएगा। लेकिन लगता नहीं है कि कोई बहुत बड़ी गड़बड़ी है। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर हाल फिलहाल में आपने अभी देखा कि किस तरीके से एनपीए को रिमूव किया गया, प्रॉफिटेबिलिटी में एक बड़ा यहाँ पर कट हमें देखने को मिला। तो यहाँ पर ये बात है। अब वो आप 760 वाली जो बात कर रहे हो ना, अगर वो 760 दोबारा जाएगा ना तो ये 90,000 करोड़ की बैंक बनेगी। अभी 31,000 करोड़ की बैंक है, राइट। 90,000 करोड़ की जो बैंक है ना, जो मार्केट कैप अचीव कर चुकी है, उनकी परफॉर्मेंस देख लीजिएगा और बंधन बैंक की परफॉर्मेंस देख लीजिएगा, जमीन आसमान के अंदर। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बंधन बैंक को वहां पर पहुंचने के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, आने वाले टाइम में ना हो भी जाएगा, बट उसके लिए जितना चाहिए है ना वो बंधन बैंक को रखना पड़ेगा टेबल पर, तब जाके मार्केट वैल्यूएशन देगा। सो that ये एक सबसे बड़ी बात है। फिलहाल का अगर आप देखेंगे तो 13.91 का यहाँ पर जो है पी रेशियो देखने को मिलता है। ऑफकोर्स ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का यहाँ पर जो है ना जो दिक्कत आई है ईपीएस पर, उसकी वजह से ज़्यादा बड़ा इंपैक्ट हमें देखने को मिला, अदरवाइज ये पी रेशियो और भी ज़्यादा डाउन होता। तो ये एक दिक्कत, ये यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई थी। लेकिन अभी भी इंडस्ट्री पे कंपैरिजन ये अच्छे खासे पी रेशियो पर। सबसे बढ़िया बात जो है वो price to book value 1.44 time पर देखने को मिलती है और 133.87 का आपको जो है ना वो बुक वैल्यू पर शेयर है। आने वाला Q1 बताएगा कि भैया ये जो एनपीए काटे गए हैं उसके बाद बैंक की जो असली परफॉर्मेंस है क्या वो लौट कर आ रही है या नहीं आ रही है। थोड़ा सा टाइम यहाँ पर बंधन बैंक के निवेशकों को देना पड़ेगा। तो मुझे जो है वो प्राइस टू बुक वैल्यू बहुत अच्छा लग रहा है, सीधी सी बात है, अच्छा मेरे को देखने को मिल रहा है। पी रेशियो में कोई दिक्कत की बात नहीं है, राइट। असेट्स यहाँ पर बढ़ ही रहे हैं तो बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लमेटिक बात है नहीं। ये एक मोटी मोटी बात समझ में आ रही। Profit after tax Bandhan bank का बहुत अच्छा है, सॉलिड है, सो that उसकी वजह से थोड़ा सा जो वैल्यू आपको जो है एक्स्ट्रा देखने को मिल रही है वो तो आपको यहाँ पर जो है मिली जाएगी। तो ये सारी चीज़ें हैं जो बंधन बैंक के अंदर है। आने वाले क्वार्टरली नंबर से आपका जो है वो एक डायरेक्शन जो है ना वो बताएंगे कि बंधन बैंक जाना किधर है। और जो रही बात एडिशनल डायरेक्टर की नियुक्ति की आरबीआई की तरफ से, तो वो मार्केट का कंसर्न या तो मार्केट के ऊपर भारी पड़ जाएगा या फिर वो स्टॉक के ऊपर पड़ेगा, किसी ना किसी के ऊपर तो पड़ना ही है। क्योंकि अगर कुछ नहीं मिलेगा तो ये स्टॉक जो है ना वो मार्केट को जो एक थिंकिंग है उसको जो है ख़राब कर देगा और ये स्टॉक जो है आसमान में दिखाई देगा। और अगर वाकई में कुछ एडिशनल डायरेक्टर ने कुछ छान लिया, कुछ छानबीन कर ली कि यार ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है, तो वो तो बॉस पर यहाँ पर तो सीधी सी बात है बैंक के स्टॉक पर जो है वो सीधा सीधा असर दिखेगी, तो इसमें कोई शक की बात है ही नहीं। एंड लास्ट फिलहाल आप देखेंगे तो क्या हुआ क्या, मैं ऑलरेडी आपके सामने बता चुका था कि ये जो है ना ये जगह 213 212 रुपए वाली, सॉरी 211 के आसपास मूविंग एवरेज था आपका 200 एमा, और वो आसानी से क्रॉस नहीं होना था, निकला एक बार, ठीक है, 213 214 आपको यहाँ पर जो है ओपन होते दिखा, 208 के आसपास गया था। ये भी मैं आपको बता चुका था कि यहाँ पर जो है ना सपोर्ट अच्छी खासा है, और वो गया 213 लेकिन टिक नहीं पाया, इंटरडे में क्लोजिंग नहीं मिली उसके ऊपर 211 के ऊपर स्टॉक क्लोजिंग यहाँ पर जो है ना 211 के नीचे, और तब से लेकर अब तक जो है ना वो स्टॉक टूट ही रहा है अगर आप देखें। और अभी हम आ चुके हैं कहाँ पर, सीधी सी बात, अगर ये 200 डे में टूटेगा तो यहाँ पर ना, मतलब अगर ये क्रॉस नहीं कर पाया तो कोशिश करेगा ये 100 और 50 डेमा के आसपास, और वहीं पर ये घूम फिर कर आ चुका है। अभी हाल फिलहाल में जो आपको 192 का प्राइस देखने को मिला है मूविंग एवरेज के पास ही है। यहाँ से अब यहाँ पर ना गुत्थी सुलझेगी कि बंधन बैंक आखिरकार जाना किधर है, क्योंकि अगर ये मूविंग एवरेज से नीचे चलने लगा तो, तो ये नेगेटिव में आप जो है गिनती कर सकते हैं, ये तो सीधी सी बात है। वो लेवल है आपके 130, वो सॉरी 193.82, ये आपका जो है वो 50 डेमा है, राइट। और यहाँ पर जो है 100 डेमा वो 191.37, जिसके ऊपर थोड़ा सा आप यहाँ पर जो है ना सफ़र कर रहे हैं, ये स्टॉक का भाव कर रहा है। तो ये दो लेवल है ना, ये भैया बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है ना। अब ये किधर की तरफ मूव करेगा मेरे को नहीं पता ना आपको पता है, देखना पड़ेगा कि मंडे के दिन ट्यूसडे के दिन क्या होना है बंधन बैंक के अंदर। क्या ये 191.37 के नीचे जा रहा है, और अगर नीचे जा रहा है तो क्या अगर ये नीचे चलने लगा वाकई में तो फिर वो कहीं ना कहीं लो की तरफ जा रहा है, ये एक समझ में आ रहा है, क्योंकि वो तैयार नहीं है, फिर फिर वो तैयार नहीं है, कहीं ना कहीं ये मार्केट को जो है जवाब दे रहा है बंधन बैंक का स्टॉक। और अगर ये 193.82 का यहाँ पर जो है ब्रीच हो जाता है तो फिर कहीं ना कहीं ये वापस से जो है वो 211, 212 इन तरफ यहाँ पर जो है ना, यानी कि 200 डेमा की तरफ ये चला जाएगा। बस ये सिंपल सी बात है, इस बात को आप समझिए और इस पर स्टडी करिए। मैंने तो अपनी बात कहनी थी जो कह दी, मेरा पर्सनल व्यू है मैंने आपके सामने रखा, बट आपको जो है वो स्टडी करनी है। खरीदने या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिएगा, उससे पहले कुछ मत करिएगा, पूछना ही पूछना है, स्टडी करनी ही करनी है। मेरे बात पर जो है ना सब कुछ मत कर लीजिएगा। तो ये मैंने सिर्फ पर्सनल व्यू रखा है, और जो प्राइस टू बुक वैल्यू है उस पर ज़्यादा नज़र रखिएगा। प्राइस टू बुक वैल्यू एक अच्छी जगह पर है, बट जो मार्केट सोच रहा है क्या वो बंधन बैंक के स्टॉक पर भारी पड़ेगा या मार्केट के ऊपर उल्टा पड़ जाएगा, ये देखने वाली बात होगी। बस यही है जो बंधन बैंक के अंदर समझ में आ रहा है। क्यू वन जो है वो उस पर नजर रखिएगा। तो आप दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।